दोस्तों, दुनिया भर में जितने भी न्यूट्रिशियस और हेल्दी फूड्स हैं उन सब में से फ्रूट्स यानी फलों का एक अपना अलग ही स्थान है, एक अलग ही पोजीशन है। ये फ्रूट्स हमारे लिए कितने ज़्यादा हेल्दी होते हैं ये बताने की आपको ज़रूरत नहीं है, आप सब लोग बहुत ज़्यादा समझदार हैं और आप ये भी जानते हैं कि ये जो fruit juices होते हैं जो कि इन फ्रूट से हम बनाते हैं, ये हमें बहुत ज़्यादा हेल्दी न्यूट्रिशन प्रोवाइड करते हैं और इनफैक्ट ये फ्रूट्स से भी ज़्यादा बेहतर होते हैं हमारे लिए। राइट? रॉन्ग। दोस्तों, अक्सर हम लोग सोचते हैं कि जो fruit juices हैं ये हमारे लिए ज़्यादा हेल्दी हैं। इनफैक्ट कुछ लोग तो फ्रूट्स खाते ही नहीं हैं, सिर्फ fruit juices को ही इस्तेमाल करते हैं और उन्हें लगता है कि ये उनके लिए ज़्यादा हेल्दी चीज़ है। तो आज की ये वीडियो मैंने ऐसे ही लोगों के लिए बनाई है जो कि fruit juices को प्रीफर करते हैं और जो ये सोचते हैं कि fruit juices उनके लिए सबसे ज़्यादा हेल्दी ड्रिंक है। आज की इस वीडियो में मैं आपको दोस्तों चार ऐसे स्ट्रॉन्ग रीजंस बताऊंगा fruit juice ना पीने के, जिनको सुनने के बाद शायद आप आगे से fruit juice पीना पसंद ना करें। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम डॉक्टर सलीम है दोस्तों और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल healthy hamesha। दोस्तों, सबसे पहला और सबसे स्ट्रॉन्ग रीज़न जिसकी वजह से मैं आपको मना करता हूं कि आपको जूसेस नहीं लेने चाहिए, वो ये है कि जूसेस के अंदर आपको फ्रूट्स में पाए जाने वाला फाइबर बिल्कुल भी नहीं मिलता है। जब हम किसी फ्रूट का juice निकालते हैं तो उसका जो लिक्विड पार्ट होता है वो अलग हो जाता है और जो उसका फाइबर वाला पार्ट होता है वो वेस्ट हो जाता है। फ्रूट्स के अंदर पाए जाने वाला जो फाइबर है दोस्तों, ये हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। ये फाइबर हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करता है, ये फाइबर हमारे कोलेस्ट्रॉल को कम करने में हमारी मदद करता है और ये फाइबर हमें एक फीलिंग ऑफ फुलनेस देता है, यानी हमारे पेट को भरने वाला होता है। अगर हम खाली जूसेस पीते हैं तो उसकी वजह से हमारा पेट नहीं भरता है, जिसकी वजह से अक्सर हमारी कैलोरी इंटेक बढ़ जाती है और मोटापा बढ़ने का खतरा जो है वो भी बढ़ जाता है। दोस्तों, दूसरा मेजर रीज़न जिसकी वजह से मैं आपको fruit juices लेने से मना करता हूं वो ये कि जो fruit juices हैं ये हमारे ब्रेन को ट्रिक करने का काम करते हैं, उसको चकमा देने का काम करते हैं। अब कैसे करते हैं ये आप समझ लीजिए। दोस्तों, fruit juices जब हम पीते हैं तो अक्सर हम इतनी ज़्यादा क्वांटिटी में फ्रूट्स को कंज्यूम कर जाते हैं जितने कि हम एक्चुअल में कर ही नहीं सकते हैं। कभी आपने देखा है कि एक ग्लास juice निकालने के लिए आपको कितने सारे फ्रूट्स की ज़रूरत पड़ती है? क्या इतने सारे फ्रूट्स आप एक्चुअल में खा सकते हैं? नहीं खा सकते हैं। वैसे बहुत सारे लोग इसी वजह से fruit juices को इस्तेमाल करते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि ज़्यादा क्वांटिटी में फ्रूट्स उनको मिल जाएंगे एक ही बार में और आसानी से उसको वो पी जाएंगे और उतना न्यूट्रिशन उनको मिल जाएगा।
नो डाउट फ्रूट्स आपको ज़्यादा से ज़्यादा खाने चाहिए, जितने आप खा सकते हैं उतने आपको खाने चाहिए, लेकिन खाने चाहिए, पीने नहीं चाहिए। क्योंकि अक्सर जब आप fruit juices लेते हैं तो उसमें आपको इतने ज़्यादा फ्रूट्स मिल जाते हैं जितने आपके ज़रूरत ही नहीं होती है, यानी आपकी ज़रूरत से ज़्यादा आप खा जाते हैं और वो आपके लिए कोई अच्छी चीज़ नहीं है। fruit juices के अंदर दोस्तों फ्रक्टोज़ होता है मेनली। फ्रक्टोज़ वो शुगर होती है जो कि फ्रूट्स के अंदर पाई जाती है, और फ्रक्टोज़ के अंदर एक क्वालिटी होती है कि ये आपके ब्रेन को बड़ी आसानी से चकमा दे सकता है। जब आप फ्रक्टोज़ को लेते हैं तो उसकी वजह से आपके ब्रेन के अंदर सिग्नल नहीं जाते हैं पेट भरने वाले, यानी जब आप फ्रक्टोज़ को लेते हैं तो आपको ब्रेन को आपके ब्रेन को लगता है कि वो अभी भूखा ही है। फॉर एग्जाम्पल आपने कभी देखा होगा कि अगर आपको भूख लग रही है बहुत ज़्यादा और उस समय आपने एक ग्लास juice पी लिया तो उसके पाँच दस मिनट बाद ही आपको दोबारा से भूख लगनी फिर से शुरू हो जाती है, आपको लगता नहीं है कि आपका पेट भर गया है। इसकी वजह यही है कि जो आपने juice पिया था उसके अंदर फ्रक्टोज़ था और उस फ्रक्टोज़ की वजह से आपके ब्रेन को सिग्नल ही नहीं गया, आपके ब्रेन को लगा कि वो अभी भी भूखा है और इसलिए उसने दोबारा से आपको भूख का एहसास कराया और उसके बाद आपने फिर कुछ और खा लिया और इसकी वजह से आपका ओवरऑल जो कैलोरी का कंजम्पशन था वो बढ़ गया, क्योंकि जो जूसेस थे, जो आपने juice पिया था एक गिलास, उसके अंदर इतनी कैलोरीज थी जितनी आपको चाहिए थी, लेकिन उसके बावजूद आपने और भी कुछ खा लिया। इसके अलावा दोस्तों फ्रक्टोज़ जो होता है ये हमारी बॉडी में बहुत तेज़ी के साथ फैट में कन्वर्ट होता है, तो इसकी वजह से आपके अंदर वेट गेन होने के चांसेस जो हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं और इसी वजह से मैं मना करता हूँ कि आपको fruit juices नहीं लेने चाहिए। दोस्तों जूसेस के अंदर प्योर शुगर होती है, जूसेस के अंदर फ्रक्टोज़ की शक्ल में आपको शुगर मिलती है और अगर आप बाज़ार से इसको लेते हैं juice को तो उसमें आपको कई बार चीनी मिला के भी देते हैं, तो उसकी वजह से जो कंसंट्रेशन है और ज़्यादा बढ़ जाता है। जब आप इस हाई शुगर वाली ड्रिंक को यानी इस juice को पीते हैं तो उसकी वजह से ये जो शुगर है ये बहुत तेज़ी के साथ आपके ब्लड के अंदर मिल जाती है, क्योंकि जो juice आप ले रहे हैं उसके अंदर फाइबर तो है ही नहीं, तो उसको रोकने वाला कुछ नहीं है, तो एकदम अचानक से आपकी शुगर बढ़ती है और बढ़ने के बाद आपकी बॉडी को उसे कम करने के लिए एकदम से बहुत सारा इंसुलिन बनाना पड़ता है और जब ये बहुत सारा इंसुलिन बनता है हमारी बॉडी के अंदर तो ये शुगर जो अचानक से बढ़ी थी ये अचानक से कम भी हो जाती है और इसी वजह से आपको अचानक से एकदम से कमज़ोरी का एहसास होता है, भूख लगने लगती है और जितनी तेज़ी से आपकी बॉडी में एनर्जी आई थी उतनी ही तेज़ी से चली भी जाती है और एक साइकिल की तरह ये चलता रहता है। और जब ऐसा होता है तो उसकी वजह से आपके अंदर शुगर बढ़ने का चांसेस यानी डायबिटीज़ के पैदा होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, इंसुलिन का रेजिस्टेंस पैदा होने के चांसेस जो हैं वो बढ़ जाते हैं। और अगर आपको डायबिटीज़ ऑलरेडी है तो उस केस में तो ये आपके लिए जानलेवा भी हो सकता है, इसलिए डायबिटिक पेशेंट्स को कभी भी fruit juices नहीं लेने चाहिए। दोस्तों चौथा मेन रीज़न जिसके कारण से मैं आपको मना कर रहा हूं कि आपको fruit juices नहीं लेने चाहिए वो ये कि fruit juices आपके अंदर वेट गेन करने के लिए एक बहुत बड़ा रिस्पॉन्सिबल फैक्टर बन सकते हैं।
जैसा कि अभी तक मैंने आपको बताया और जितनी भी चीज़ें आप समझे उससे आपको पता चल गया होगा कि क्योंकि इस तरह के जूसेस के अंदर कोई भी फाइबर नहीं होता है और शुगर कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है और ये आपको फीलिंग ऑफ फुलनेस भी नहीं देते हैं, तो उसकी वजह से आपका ओवरऑल कंजम्पशन कैलोरीज का बढ़ जाता है। फ्रक्टोज़ की वजह से आपके अंदर फैट डिपोजिशन होना बढ़ जाता है, फैटी लीवर आपके अंदर पैदा होना शुरू हो जाता है और ये सभी चीज़ें आपके टमी फैट को बढ़ाने में और आपके ओवरऑल मोटापे को बढ़ाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं। तो इसीलिए अगर आप वेट लॉस करना चाहते हैं या आप अगर मोटापे से ऑलरेडी परेशान हैं तो आपको जूसेस से हर कीमत पे बचना चाहिए। दोस्तों, ये जितने भी इश्यूज़, जितने भी साइड इफ़ेक्ट्स मैंने आपको जूसेस के आज बताए हैं, ये सब के सब फ्रेश जूसेस के हिसाब से बताए हैं, यानी ऐसे जूसेस जो हम खुद बनाते हैं और फ्रेशली उसको इस्तेमाल कर लेते हैं। लेकिन अगर आप पैकेज्ड fruit juices लेते हैं, ऐसे fruit juices लेते हैं जो कि आजकल मार्केट में बड़ी अच्छी पैकिंग में आपको मिल रहे हैं, तो उस केस में आप समझ लीजिए कि ये जो नुकसान आपको होने वाले हैं ये 8 से 10 गुना और ज़्यादा होंगे। अगर आप दोस्तों fruit juices पीने के ज़्यादा ही शौकीन हैं, आपको पीना ही है, तो ज़्यादा बढ़िया आपके लिए ये रहता है कि आप fruit juice को जूसर में निकालने के बजाय आप उसको ब्लेंड करके निकाल लीजिए। ब्लेंड करने का मतलब है कि आप उसको किसी ब्लेंडर के अंदर, मिक्सर के अंदर डालिए। अगर वो ड्राई टाइप का फ्रूट है तो उसके अंदर पानी डाल के उसको ब्लेंड कर लीजिए, या अगर वो लिक्विड ही वाला है जैसे संतरे के टाइप की कोई चीज़ है तो उसको आप डाल के ब्लेंड कर लीजिए। ब्लेंड करने से क्या होगा कि जो उसके अंदर फाइबर है वो उसमें इंटैक्ट ही रहेगा, आपको फाइबर का भी फ़ायदा मिलेगा और आपका juice जो है वो ख़राब नहीं होगा। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इस वीडियो से आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर दीजिए। चैनल पर अगर नए हैं और पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले समय में आपको सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन टाइमली मिलती रहे। अगर आपके कुछ सवाल हैं, कुछ और थॉट्स हैं, कुछ जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं या फिर इंस्टाग्राम पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पर भी अपना सवाल पूछ सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूँ इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा इसी चैनल पर एक नई बढ़िया सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें healthy hamesha.